आम बजट में सरकारनी कपास पर 10% इंपोर्ट ल्यूटी बढ़ा दी है ऐसे में विदेशी कपास मेंगा हो जाएगा और देशी कपास की फूच परक बढ़ जाएगी इसी किसान और बैपारी दोनों को फायदा होगा किसान का रोज़ान कपास की खेती की ओर बढ़ेगा बहीं बैपारी अधिक कपास खरीद कर अधिक प्रोसेसिंग करेगा केंद सरकारने सौंबार को आम बजट पेश किया बजट में किसान बैपारी, खिलारी, स्वास्त, गतविदियों, सहत आमजन से जुड़ी सुधाओं का ध्यान रखा गया किसानों ने बजट को राहत बालबताया, ब्यापारीों ने कहा इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाने से कपास से जुड़े ओद्योगों को पिछले तीन साल में जिले में कपास की आवक बढ़ी है पहले पांच लाग कवंटल कपास आता था, अब बढ़कर आवक साथ लाग कवंटल हो गई है जिले में जीनिंग प्रोसेसिंग की चवदर फैक्टरियां हो गई है पांच साल में चार नई फैक्टरियां खड़ी हो गई, बजट किसानों के लिए राहत वाला है इमंडी, बड़े स्टोरेज, हाउस इनाम मंडी का फैदा किसानों को मिलना चाहिए माल बाहर वेचना चाहता है तो उसे टेक्स नहीं लगेगा कपास विवसाई ने बताया, बजट में सरकाद द्वारा कपास में 10 फीशद इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाई है जो पहले सुनने थी, इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ने से ये फाइदा होगा कि इंपोर्टेड कोटन महगा होगा तो हमारा सच्ता होगा उन्होंने बताया, खंडबा जिले में साल भर में 7 लाग कउंटल का पास 1 अक्टूबर से 30 सितमबर तक खरीदा बेचा जाता है Bureau for Market Times TV पर चल रहा, बूझो तो जाने क्विस कॉंटेस्ट जिसमें हम हर प्रोग्राम के अंत में पूछते हैं आप से अर्थ व्यवस्था, कुमोडिटी बाजार, मंडियों का हाल, शेयर बाजार पर सवाल सही जवाब देने वालों में से विजेता को लखी ट्रो के द्वारा चुना जाता है और उस विजेता को मिलता है Market Times TV के तरफ से पुरुसकार, बस आपको सवाल का जवाब देने से पहले Market Times TV को भी सब्सक्राइब करना है आज का सवाल है किस फसल की खेती भारत में सरवाधिक शेत्रफल में होती है आपके option से option A गेहू, option B धान, option C कपास या फिर option D गन्ना जवाब के लिए टाइप करें फसल A, फसल B, फसल C या फिर फसल D आपको Market Times TV चैनल को सब्सक्राइब करना है और जबाब WhatsApp करना है आप जबाब WhatsApp कर दे 9953882229 पर आपने से लखी विजेता जीत सकता है टोस्टर